प्राधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को दावा किया कि कॉंग्लेस पुर्वत्तर को एटीम के तरह इस्तमाल करती थी जबकि भारतिय जन्तापाटी शेत्र के आठ राजियों को अश्ट लक्ष्मी मानती है और यहाँ शान्ती और विकास के लिए काम कर रही है दीमापूर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए पियमोदी ने कहा कि राश्टिय जन्तांत्री गडवंदर नागलेंड में अस्थाई शान्ती लाने का प्रयास कर रहा है पहले पुरोत्तर में विभायन की राचनीती थी अब हमने इसे दिब शासन में बदल दिया है भाजपा धर्म और शेत्र के आधार पर लोगों के साथ भेदभाव नहीं करती है